युविका अपने बिज़नेस के मीटिंग में गई हुई थी। वहाँ युविका को वही टकला मिलता है जिसको युविका ने गणेश जी की मूर्ति दी थी। जो युविका के साथ काम करने वाला था, वो टकला युविका को मीटिंग शुरू होने से पहले रजिस्ट्रेशन करने के लिए बोलता है।
फिर
युविका रजिस्ट्रेशन करवाने जा रही थी कि उसके साड़ी का पल्लू टेबल में फंस जाता है। युविका तुरंत रुक जाती है। जिस मीटिंग में युविका गई हुई थी, उसी मीटिंग में यश भी था।
यश
यश युविका का पल्लू फंसा हुआ देख लेता है, वो पल्लू निकालने लग जाता है।
यश
यश जैसे ही पल्लू निकाल देता है तो युविका यश के सामने घूम जाती है, फिर उसे देखते ही पहचान लेती है। युविका को सब कुछ याद आने लगता है कैसे उसने होटल में उसके साथ किया था। नील के बर्थडे को भी खराब कर दिया था। ये सब याद करने के बाद युविका यश को एक जोरदार थप्पड़ मार देती है। यश थप्पड़ खाने के बाद भी युविका को कुछ नहीं बोलता और वहाँ से चला जाता है। फिर एक लड़की आकर युविका को अपना जैकेट देती है पहनने के लिए और वही लड़की बताती है कि यश की कोई गलती नहीं थी, वो तो बस आपका अटका हुआ पल्लू निकाल रहा था। ये सुनकर युविका को गिल्टी फील होता है कि उसने बिना बात जाने यश को थप्पड़ मार दिया, वो भी इतने सारे लोगों के सामने।
था। ने
युविका यश के पास जाकर उससे जो हुआ उसके लिए माफ़ी मांगती है। यश युविका को भी थप्पड़ मार सकता था, लेकिन उसने ऐसा नहीं किया।
दोनों
दोनों बात कर रहे थे कि टकला मिस महाजन बोलकर युविका को किसी से मिलवाने के लिए ले जाता है, तब यश को पता चल जाता है कि जिसने उसको थप्पड़ मारा था वो महाजन फैमिली से है।